साथियों नमस्कार। मित्रों, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो, राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड जयपुर। मित्रों, आज की डेट में नोटिफिकेशन जारी हो गया है, एलडीसी की वैकेंसी आ गई है। दोस्तों, बहुत ही अच्छी वैकेंसी आई है। एलडीसी, जिसको हम राजस्थान में अभी juniorassistant के नाम से भी जानते हैं, कनिष्ठ सहायक के नाम से। तो दोस्तों, ये वैकेंसी है तीन जगह पर राजस्थान में। एक तो शासन सचिवालय, साथियों फर्स्ट प्रायोरिटी शासन, शासन सचिवालय को देते हैं, क्योंकि साथियों पूरा राजस्थान जो सरकार सिर्फ यहाँ से सचिवालय से ही चलती है, ठीक है। दूसरी है साथियों आरपीएससी से, और तीसरी अधीनस्थ जो विभाग है, जो हमारे कलेक्ट्रेट ऑफिस है, एसडीएम ऑफिस है, और जितने भी विभाग है, चाहे पशुपालन हो, शिक्षा विभाग हो और चिकित्सा विभाग हो, उनमें जो एलडीसी का वैकेंसी है वही वो वैकेंसी इसमें आता है। तो आप आपके प्रायोरिटी अनुसार ही चूज़ कर सकते हो। टोटल वैकेंसी साथियों चार हज़ार एक सौ सत्तानवे। जब आप फॉर्म भरोगे उस समय आपके ये ऑप्शन मिलेगा। दोस्तों, ये सिर्फ वही बच्चे फॉर्म भर सकते हैं जिन्होंने सीईटी दिया है ट्वेल्थ बेस का, ठीक है। जिन बच्चों ने सीईटी नहीं दिया वो बच्चे यहाँ पे फॉर्म नहीं भर पाएंगे। तो साथियों, सीईटी में जो पंद्रह गुणा पद हैं, जो यहाँ पंद्रह गुणा जो विज्ञापित पद हैं, जैसे यहाँ चार हज़ार क्रॉस है तो उसका पंद्रह गुणा कर लो, तो इतने बच्चों को ये एग्ज़ाम के लिए बुलाया जाएगा साथियों। टोटल पंद्रह गुणा बच्चों के विज्ञप्ति में जो पद दे रखे हैं उसके, तो उन बच्चों को ही यहाँ पर एग्ज़ाम होगा और कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होगा साथियों, ठीक है। ये आप फॉर्म भरते वक्त ध्यान रखें कि शासन सचिवालय, आरपीएससी, आरपीएससी में लिपिक ग्रेड सेट और जो अधीनस्थ विभाग है इसके कार्यालय में जो कनिष्ठ सहायक के जो पद पर ये चयन होगा वो मेरिट कम प्रायोरिटी के आधार पर होगा। तो ये आप फॉर्म भरते वक्त ध्यान रखें, आप यहाँ पर ये अप्लाई कर सकते हो। अगर नहीं करते हो तो विभाग अपने हिसाब से फिर आपको विभाग आवंटन करेगा, डिपार्टमेंट बोर्ड, ठीक है। अब साथियों इसमें बात करते हैं आवेदन कैसे करें। साथियों ये बिल्कुल नॉर्मल चीज़ है, आप जो दूसरे फॉर्म भरते हो उसी प्रकार भरना है। ये इसकी एस एस I D है, या एस एस I D पे जाके एस एस ओ की वेबसाइट ये दे रखी है, इस पर जाके आप ये फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों एक बार रजिस्ट्रेशन करवाना अनिवार्य है। अगर किसी बच्चे का रजिस्ट्रेशन नहीं हो रहा है तो वन टाइम रजिस्ट्रेशन करवा लें, जिनका हो रहा है उनके लिए कोई ज़रूरत नहीं है, इसमें फ़ीस नहीं लगेगी। एक बार इसमें फ़ीस लगती है दोस्तों, ठीक है। किसी भी प्रकार की आपको समस्या है तो ऑफिशियल टाइम पे आप ये, ये नंबर दे रखे हैं, इन नंबरों पर आप हेल्पलाइन नंबरों पर आप फ़ोन करके आपकी समस्या का समाधान कर सकते हो, ठीक है दोस्तों। एक बार ही पंजीयन शुल्क साथियों, जिन बच्चों ने एक बार फीस जमा करा दी है, जो रजिस्ट्रेशन हो चुका है उनकी ज़रूरत नहीं है। जिन्होंने नहीं कराई उनके लिए फीस है जनरल ओबीसी एमबीसी क्रिमिनल के लिए छः सौ रुपये, यहाँ आप देख सकते हो चार सौ, चार सौ रुपये एस टी एस सी के लिए फ़ीस दी हुई है, ठीक है दोस्तों। मुख्य जो बात है वो हम करते हैं साथियों पोस्ट की। मित्रों, सिर्फ शासन सचिवालय में ही पाँच सौ चौरासी पोस्ट है। दोस्तों शासन सचिवालय जहाँ से पूरा राजस्थान की गवर्नमेंट चलती है, पाँच सौ चौरासी बहुत अच्छी पोस्ट है। ये आप आपके कैटेगरी वाइज डिवाइडेड यहाँ देख सकते हो, जिस कैटेगरी से आप बिलोंग करते हो। इसके बाद दोस्तों आप देख सकते हो फिर आरपीएससी, ये सिर्फ आरपीएससी जो हमारा अजमेर है उस कार्यालय की पोस्ट है साथियों, सिक्सटी वन इकसठ पोस्ट सिर्फ आरपीएससी के लिए है। और इसके बाद जो पोस्ट बचती है साथियों दो हज़ार सात सौ अट्ठासी, ये हमारे अधीनस्थ कार्यालयों के लिए है। जैसे कि मैं आपको पहले बता चुका हूँ, SDM office, collectorate office, तहसील, जितने भी आपके जो आपके आसपास जो सरकारी ऑफिस दिखते हैं आपको उनके लिए, ठीक है दोस्तों। नॉन टीएसपी में तो साथियों बैकलॉग ये भर्ती रही है पहले भी, देखो बैकलॉग के हैं एक सौ इकतीस पद हैं। जो बंदे सॉरी टीएसपी में जो बंदे टीएसपी से बिलोंग करते हैं उनके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है अनुसूचित जनजाति के लिए। साथियों ये पोस्टें यहाँ पे ऑलरेडी बैकलॉग रही है, ठीक है दोस्तों। इसमें जो मेन बात है साथियों उस वही बात में अपन यहाँ पे करते हैं, जिससे कि आपको नॉलेज है ही सही किस प्रकार फॉर्म भरते हैं, इस पर तो कोई बात करना उचित नहीं है। खिलाड़ियों के लिए साथियों स्पेशल अलग से कोटा होता है, तो वो यहाँ पर दिया हुआ है। वेतनमान साथियों यहाँ पर राजस्थान सरकार का L five L five Patrick जो वेतनमान है मैट्रिक्स लेवल एल फाइव वो यहाँ पर दिया जाएगा। मतलब आपको चौदह हज़ार और कुछ समथिंग, चौदह हज़ार पाँच समथिंग आपको फिक्स पेमेंट रहेगा दो साल के लिए। उसके बाद साथियों जैसे आपका फिक्सेशन हो जाता है, फिर आपको पैंतीस चालीस हज़ार आपके पेमेंट हो जाएगा अप्रोक्सीमेट। शैक्षणिक योग्यता इंपॉर्टेंट है साथियों, ओनली बारहवीं पास मांगा है, सिर्फ बारहवीं पास, किसी भी स्ट्रीम में हो, साइंस हो या आपके आर्ट्स हो, कॉमर्स हो, कोई भी हो, साइंस सब चलेगा, बारहवीं पास होना चाहिए। और बारहवीं के अलावा आपके पास कम से कम R S C I T का, आर एस सी आई टी जो राजस्थान में पॉपुलर है, इसका डिप्लोमा होना चाहिए कंप्यूटर का। अगर ये नहीं है तो आपका ITI है कोपा में, तो वो भी यहाँ पर चलेगी साथियों। या फिर आपने कोई कंप्यूटर का डिप्लोमा किया हुआ है वो भी यहाँ पर एंटाइटल है, ये यहाँ पर दिया हुआ है, उनमें से होना चाहिए, ठीक है। अब साथियों यहाँ पे और इम्पोर्टेंट बात है वो कर लेते हैं, राष्ट्रीयता, ये तो एज एज क्राइटेरिया क्या रहेगा साथियों। एज क्राइटेरिया अठारह वर्ष मिनिमम मांगा गया है और अट्ठारह से चालीस साल तक यहाँ पर एज क्राइटेरिया मांगा गया है। और साथियों इसके अनुसार जो एक्स्ट्रा छूट है S T S C O B C M B C वो अलग से दी हुई है, तो काफ़ी एज क्राइटेरिया काफ़ी है साथियों, ठीक है। अब साथियों इसमें जो पेंशन है इस पर तो बात नहीं करते, इस पर करते हैं साथियों परीक्षा का आयोजन। साथियों मैंने बता दिया सी बी टी आधार आपका एग्जाम होगा, पंद्रह गुना बच्चों को सिर्फ एग्जाम में बुलाया जाएगा, ठीक है। और दोस्तों आवेदन कैसे करें तो ये कोई टॉपिक नहीं है, आप जो दूसरे फॉर्म भरते हो मित्र के द्वारा भी आप भरवा सकते हो, खुद भी भर सकते हो, वैसे ये फॉर्म भरना है। अब साथियों जो इम्पोर्टेंट बात है वो मैं आपको यहाँ बताता हूँ। यहाँ पर साथियों एक जो आपका सिलेबस भी इन्होंने दिया हुआ है और क्या रहेगा, किस तरह हम स्कीम रहेगी एग्जाम की। साथियों बहुत इंपॉर्टेंट है ये चीज़। मित्रों दो फेज़ रहेंगे इसके पेपर के, फर्स्ट फेज़ और सेकंड फेज़। फर्स्ट फेज़ में क्या है दोस्तों, फर्स्ट फेज़ में सिर्फ और सिर्फ राजस्थान जीके और साइंस और गणित ये रहेगी। और साथियों इसमें हिंदी और इंग्लिश इसका भी एग्ज़ाम होगा अलग से, तीन घंटे सिर्फ साथियों राजस्थान जीके, साइंस और गणित का एग्जाम होगा सौ नंबर का, और फिर तीन घंटे आपको और मिलेंगे जिसमें सिर्फ हिंदी और इंग्लिश का एग्जाम होगा सौ नंबर का। तो ये साथियों दो सौ नंबर का तो आपका ओनली रिटर्न है और उसके बाद सौ नंबर की आपकी टाइपिंग है साथियों। तो इस प्रकार टोटल नंबर हो गए तीन सौ। टाइपिंग बहुत ईजी है दोस्तों, आप रिटर्न निकालो आराम से एक महीने में सीख जाओगे साथियों। दो महीने में आप बहुत अच्छे ये आराम से दक्षता परीक्षा पास कर लोगे साथियों, अगर आप मेहनत से करते हो तो, ठीक है। तो ये कोई इंपॉर्टेंट नहीं है, टाइपिंग इतना मैटर नहीं करता साथियों, जब आप पास करोगे आराम से टाइपिंग आप सीख लोगे साथियों इसमें, ठीक है। ये आपका सिलेबस दिया हुआ है सब दोस्तों, तो आप आराम से देख सकते हो। ऑफिशियल वेबसाइट भी है, उस पर जाके देख सकते हो। मैं ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ लिंक डाल दूंगा, उसमें आरएसएसएम की वेबसाइट पे आप जाके देख सकते हो, ठीक है दोस्तों। अगर इससे रिलेटेड आपको कोई समस्या है तो आप मेरे को कमेंट में कमेंट कर सकते हो, मैं आपको सोल्यूशन करने की पूरी कोशिश करूँगा।